Okay student of class ninth, देखिए प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर थर्टी टू और थर्टी थ्री का एक्सप्लेनेशन बता दिया है। आज की इस वीडियो में हम देखते हैं कितने क्वेश्चंस आपको मैं सॉल्व करके दिखाता हूँ और कैसे कैसे मैं करता हूँ, आप स्टेप्स फॉलो करिएगा। ओके, किसी भी सवाल को आप देख के ये नहीं है कि कंफ्यूज या डर जाना पहले से ही कि नहीं ये तो मुझसे होगा ही नहीं। आपको बस उसको क्या करना है, छोटे-छोटे स्टेप्स में ब्रेक करना होता है और ईज़िली आपके सवाल हो जाते हैं। ठीक है, देखो क्वेश्चन नंबर जो थर्टी फोर है, ये दोनों की एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी मैंने वीडियो बना के डाल रखी है, देख सकते हैं आप लोग। क्वेश्चन नंबर जो थर्टी फोर, थर्टी फोर है आपका, देखिए इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे। यह है आपका सवाल, देख सकते हैं। आपको इसमें क्या निकालनी है, एक्स की वैल्यू निकालनी है। ओके, तो एक बार मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, थर्टी टू की power two x minus five है। ओके, थर्टी टू को प्राइम फैक्टर में ओपन करना है, तो थर्टी टू को जब प्राइम फैक्टर में ओपन करोगे, प्राइम फैक्टर ओपन करते समय ध्यान रखना है आपको कि सबसे छोटे वाले नंबर से, यानी कि लिस्ट प्राइम नंबर आपका टू से ही स्टार्ट होता है, तो ये थर्टी टू होगा टू की पावर फाइव। ठीक है, तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ इसको यहाँ पर, आ, या आपको क्वेश्चन में उतार के दिखा देता हूँ एक बार। ये हो गया आपका thirty two two x minus five. Okay, आप वीडियो को अगर जल्दी देखना चाहते हो तो स्पीड बढ़ा सकते हो, क्योंकि मेरे को एक्सप्लेन करना है। ठीक है, सभी बच्चों को समझ आना चाहिए, इसलिए मैं आपको, आपको लगेगा कि मैं धीरे धीरे कर रहा हूँ। ओके, तो थर्टी टू को मैं लिखूँगा टू की पावर फाइव और इसकी भी पावर आपको दे रखी है यहाँ पर two x minus five is equal to. Okay, यहाँ देखिए जो फोर है वो टू की पावर टू बनेगा और एट जो होगा वो क्या बनेगा आपका टू की पावर थ्री और इसकी भी पावर क्या है एक्स माइनस फाइव है। इतना समझ आ गया, फर्स्ट स्टेप क्लियर। ओके, तो इसमें जो रूल लगेगा आपका, आपने ये देख रखा होगा एक्सपोनेंट का ए की पावर एम होता है और ए की पावर एन होता है, तो इसको जब भी हम ब्रैकेट खोलते हैं तो ये पावर क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है। That's it, next step. तो बस इस पावर को इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये बनेगा आपका, ये बनेगा आपका टू फाइव टू जा कितने हो गए टेन एक्स बन जाएगा, फाइव फाइव जा twenty five minus twenty five is equal to, यहाँ देखिए पहले इसको टू की power two as it is लिखिए और ये हो जाएगा, फिर इसकी पावर देखिए इन दोनों से ही मल्टीप्लाई हुआ ये पूरा ब्रैकेट में, तो थ्री एक्स टू की पावर होगा थ्री एक्स और थ्री फाइव जे फिफ्टीन यानी कि माइनस का फिफ्टीन, क्लियर। अब ये फिर से आप देखिए यहाँ पर बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएंगी और ये एज इट इज़ रहेगा आपका टू की पावर टेन एक्स और minus twenty five is equal to, फिर टू बेस सेम, मतलब कि आपने आइडेंटिटी पढ़ रखी है ना ये वाली, ए की पावर एम मल्टीप्लाई ए की power m, so a m plus n, clear. तो ये हो जाएगा टू, plus three x minus fifteen. कुछ नहीं करना है, सारे साइन को प्लस करना है तो सेम साइन कोई चेंज ही नहीं होगा। अब क्या होगा आपका, आ, ये और ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, यानी कि ये टू और ये टू कैंसिल आउट हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे? इसका रीज़न ये है कि जब ए की पावर m होता है और इज इक्वल टू ए की पावर n होता है, तो जब यहाँ बेस और बेस इक्वल टू में सेम होते हैं तो इस बेस से ये बेस कैंसिल आउट कर दीजिएगा, पावर जो होगी वो m बराबर n हो जाएगी। तो यहाँ पर यही लगेगा, ये आपका पूरा पावर m मान लीजिए, ये पूरा पावर n मान लीजिए, ठीक है। बस आपको इसको सॉल्व करना है। तो देखिए ten x minus twenty five is equal to दो में से पंद्रह जाएगा। ध्यान रखिएगा अभी बच्चों को इसमें भी समझ नहीं आता कि टू माइनस फिफ्टीन क्या माइनस थर्टीन होगा या क्या होगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका three x minus thirteen, clear. X x को एक तरफ ले आइए, ये टेन एक्स है, ये थ्री एक्स है, इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, ये ten x minus three x हो जाएगा इज इक्वल टू ये माइनस थर्टीन इधर ही रहेगा, ये इधर आके प्लस बन जाएगा, प्लस पच्चीस या ट्वेंटी फाइव। ये बच गया आपका seven x is equal to पच्चीस में से आप बारह घटा दीजिए, सॉरी तेरह घटा दीजिए तो बारह बच जाएगा आपका, अभी प्लस का। So x will be twelve upon seven. So this is your answer of question number thirty four. तो एक्स की वैल्यू निकालनी थी तो एक्स आ जाएगा बारह बटे सात। क्लियर, ओके आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए, question number thirty five evaluate करना है इस पूरे को। अब ये टू की पावर थर्टी एट मल्टीप्लाई नहीं करना है हमको, इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें हैं जो आ, बहुत ही आसान है तरीके से हो जाएंगी। तो मैं इसको थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ, I hope आप सब लोगों ने देख ही लिया होगा, ठीक है। तो हम इसको यहीं पर करने की कोशिश करते हैं। देखिए इसमें सबसे हाईएस्ट पावर थर्टी एट दिख रही है, फिर थर्टी सेवन, फिर थर्टी सिक्स। तो थर्टी सिक्स इसमें भी आ रहा होगा, थर्टी सिक्स इसमें भी आ रहा होगा। तो हम क्या करते हैं कि टू की पावर थर्टी सिक्स को कॉमन निकाल लेते हैं, ठीक है। देखो ऊपर वाले में कॉमन निकाल दिया और इसी तरीके से नीचे भी निकालेंगे। तो अगर थर्टी सिक्स कॉमन आ गया तो इसमें सिर्फ टू की पावर टू ही रह जाएगा। वह टू की पावर टू मतलब जब खोलोगे तो छत्तीस और दो फिर अड़तीस बन जाएंगे, फिर प्लस छत्तीस इसमें से कॉमन आ गया इस वाले में से तो एक ही बच जाएगा, यानी टू की पावर वन, और ये पूरा का पूरा ही कॉमन आ गया है तो ये प्लस वन रह जाएगा खाली, इस तरीके से। अब इसमें देखिए हाईएस्ट कौन सा है, थर्टी नाइन और लोवेस्ट है थर्टी सेवन। तो थर्टी सेवन आपका इसमें भी आएगा और इसमें भी आएगा, तो इस तरीके से इसको कॉमन लीजिए थर्टी सेवन, तो यहाँ आएगा टू की पावर टू, ठीक है, प्लस फिर टू की पावर वन और फिर प्लस वन। यहाँ देख सकते हैं ये जो ब्रैकेट्स में है इस तरीके से ये पूरा सेम है, तो पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा, सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो बच गया क्या आपका टू की पावर थर्टी सिक्स अपॉन में टू की पावर थर्टी सेवन बच गया। तो फिर आपका ये वाला आइडेंटिटी याद होगा आपको, ए की पावर एम अपॉन में ए की पावर एन क्या होती है, ए की पावर एम माइनस एन होती है, ठीक है। बट यहाँ पर थर्टी सिक्स क्या है, स्मॉल नंबर है, थर्टी सेवन यहाँ पर ग्रेटर नंबर। जब इसको ऊपर ले जाके माइनस करोगे तो ये बचेगा आपका टू की पावर माइनस वन। इसको पॉजिटिव करने के लिए आप क्या कर सकते हो, वन की पावर टू भी लिख सकते हो या वन बाई टू लिख सकते हो, तो ये आपका आंसर बन जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर ये आपका कुछ इस तरीके से आएगा। आई होप आपको समझ आ गया होगा, ठीक है, clear. Okay, move to next part. कोई सा भी पार्ट कर सकते हैं हम, ए बी सी। देखिए सी करके दिखा देता हूँ मैं पहले, तो इसको इरेज कर देता हूँ मैं। क्लियर हो ही गया होगा आप लोगों को। आप वीडियो को बार बार री प्ले करके देख सकते हैं कि किस तरीके से मैंने सवाल को स्टार्ट करना है, स्टार्ट कैसे करते हैं किसी भी सवाल को, ठीक है। हर एक सवाल का अलग अलग तरीका होता है, मेथड होता है, बस उसी मेथड को आपको पकड़ना है और क्या। यहाँ पर देखिए ये आपको जो क्वेश्चन दिख रहा है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये एट की पावर वन बाई थ्री है, तो एट का अगर प्राइम फैक्टर निकालोगे तो क्या बनेगा, तो मैं इस तरीके से लिख देता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर इसका सोल्यूशन कर देता हूँ। फाइव ब्रैकेट में एट को मैं लिख सकता हूँ टू की पावर थ्री, और जब इसकी भी पावर है तो मल्टीप्लाई होगा, सिंपल सी बात है, वन बाई थ्री, फिर प्लस ट्वेंटी सेवन होता है थ्री की पावर थ्री, तो थ्री की power three multiply one by three, okay. ये इतना अभी ब्रैकेट सॉल्व हुआ है। फिर इसकी पावर है सेवन, मतलब इस पूरे की पावर है सेवन, क्लियर। अभी सिर्फ हम ये ब्रैकेट सॉल्व कर रहे हैं, ये वाला, ये इतना ब्रैकेट सॉल्व कर रहे हैं, बाद में हम इसकी पावर वन बाई फोर भी कर देंगे। तो देखिए यहाँ से आपका ये थ्री की power three cancel out, three three cancel out हो जाएगा। अब बच गया आपका फाइव, ओके। ये टू की पावर वन टू ही रहेगा, थ्री की पावर वन प्लस थ्री रहेगा, और ये बन गया आपका पावर सेवन, ओके। तो टू और थ्री कितना हो जाता है, टू और थ्री फाइव हो जाता है, कितना हो जाता है फाइव। और देखिए इसकी अगर कंप्लीट बात करेंगे तो ये वन बाई फोर है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ये आपका फाइव है, और फिर टू प्लस थ्री कितना हो गया, फाइव हो गया, फाइव की पावर सेवन इंटू में ये फाइव की पावर वन है और ये फाइव की पावर सेवन है, और फिर यहाँ पर आपका आ जाता है वन बाई फोर, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप, आई होप आपको समझ आ रहा होगा एक एक स्टेप। अब यहाँ फिर से बेस सेम पावर ऐड हो जाएंगी, ये हो जाएगा फाइव की पावर एट, और इसकी पावर है ब्रैकेट में मल्टीप्लाई होगा वन बाई फोर, तो ये फोर से टू टाइम्स में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो फाइव का स्क्वायर, यानी फाइव का स्क्वायर आपको क्या देने वाला है, twenty five. So answer will be twenty five. I hope आपको दोनों पार्ट समझ आ गया और देखा कितना इजी है। तो मैं इरेज कर देता हूँ सभी को, आप फिर से चाहे तो प्लेबैक करके देख सकते हैं कि मैंने किस तरीके से सारे सवाल को किया है यहाँ पर, ठीक है। इसको भी हम हटा देते हैं, ओके ओके। यहाँ देखिए ये जो आपका बी पार्ट है, बी पार्ट में आपका देखिए इसमें मुझे नहीं समझ आ रहा इसमें क्यों क्वेश्चन डाल दिया है फर्स्ट, क्योंकि ये पॉलिनोमियल्स में आता है। यहाँ A plus B plus C, मतलब A plus B plus C के होल स्क्वायर में खोलना है बस। इसको तो आप फॉर्मूले बेस्ड, आई होप मेरे को लगता नहीं है कि ये क्वेश्चन समझाने की ज़रूरत है किसी को। अगर फिर भी नहीं आता है तो देखिए मैं फॉर्मूला पहले लिख देता हूँ। यहाँ पर क्या होता है, A plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर, एक मिनट, बराबर हो गया आपका A square B square C square plus twice of A B plus twice of B C and plus twice of C A. बस इसमें आपको वैल्यूज़ को पुट करनी है। वैल्यूज़ कैसे पुट होंगी, देखिए ए यहाँ पर नाइन है, सो नाइन का स्क्वायर प्लस बी, बी यहाँ पर अंडर रूट टू है, अंडर रूट टू का स्क्वायर, सी जो यहाँ पर है माइनस रूट थ्री है, तो आप क्या करोगे यहाँ पर माइनस रूट थ्री का होल स्क्वायर डालोगे, ठीक है, इस तरीके से। ध्यान रखें फॉर्मूला कभी चेंज नहीं होता है, बस आपको इनके अकॉर्डिंग चलना है, इसको ए मानना है, इसको बी मानना है, इसको सी मानना है। फिर plus two A B, A और बी यानी कि दोनों ही प्लस में है, नाइन और अंडर रूट टू, ठीक है, और फिर प्लस टू बी सी यानी ट्वाइस ऑफ, यहाँ लिख देते हैं हम इसको अलग लाइन में, प्लस टू रूट थ्री और माइनस का रूट, सॉरी रूट टू और माइनस रूट थ्री, फिर, फिर आपको लास्ट में क्या है प्लस ट्वाइस ऑफ सी यानी कि minus root three into nine, ये है। बस आपको इसको जस्ट लिख देना है कि क्या आने वाला है। देखिए नाइन का स्क्वायर होगा आपका, यहाँ से करते हैं नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, रूट टू का स्क्वायर ओनली रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो टू ही बचेगा, प्लस टू, यहाँ देखिए माइनस रूट इवन पावर है तो पॉजिटिव बन जाएगा तो थ्री बचेगा, प्लस प्लस थ्री यानी प्लस थ्री हो जाएगा। यहाँ देखिए दोनों ही प्लस के हैं तो टू नाइन जा एटीन, एटीन रूट टू प्लस अट्ठारह रूट दो, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ देखिए प्लस माइनस ये वाला माइनस आ जाएगा और ये हो जाएगा टू रूट सिक्स यानी कि टू, क्योंकि रूट टू और रूट थ्री क्या बनता है, रूट सिक्स बनता है, कोई कॉमन है नहीं इसमें, कुछ कर ही नहीं सकते। फिर ये भी प्लस माइनस माइनस होगा आपका, टू नाइन जा eighteen, eighteen root three, eighteen root three, बस कुछ कर रहा है। देखो एट्टी वन टू और थ्री ये सबको ऐड कर दो, बाकी ये, ये और ये देखिए रूट टू रूट सिक्स और रूट थ्री ऐड ही नहीं हो सकते, अगर सेम होते तो ऐड भी हो जाते। एट्टी वन और टू कितना हो गया एट्टी थ्री, एट्टी थ्री और थ्री कितना हो गया एट्टी सिक्स। बस यहाँ पर इन सब की जगह आपका एट्टी सिक्स आ जाएगा खाली, eighty six plus this this this, okay, बहुत ही ईजी है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, मतलब थर्टी फाइव का डी पार्ट है, इसमें आपको क्या करना है, बस सिंप्लीफाई करना है और आंसर निकल जाएगा आपका। पहले इस सिक्स को इन दोनों से करना है, यानी सिक्स को मल्टीप्लाई करना है टू प्लस रूट थ्री से, फिर इस माइनस रूट टू को, माइनस रूट टू को फिर इन दोनों से करना है, यानी कि टू प्लस रूट थ्री से, ओके। अब एक एक बार क्या कर देना है, देखिए इस तरीके से, मतलब सिक्स को पहले इस टू से करना है, फिर सिक्स को इस रूट थ्री से करना है, फिर यहाँ पे साइन के साथ देखना है, प्लस माइनस इस रूट टू को टू के साथ करना है, फिर इस रूट टू को थ्री के साथ करना है। ओके, तो छः दूनी के बारह, फिर प्लस छः रूट तीन, फिर minus plus minus twice of root two, minus plus minus root two root three कितना होता है, रूट सिक्स होता है। ठीक है, इस तरीके से। ओके, कुछ है इसमें कॉमन, यहाँ पर बस बारह है, बारह में कुछ और कर नहीं सकते, ये रूट थ्री है, ये रूट टू है और ये रूट सिक्स है। मे बी मे बी बस इतना आप इतना ही करके छोड़ दीजिए, बस ये आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिए, इसको हम जब तक इरेज कर देते हैं। Question number thirty six, hmm, next question number ये ठीक है, इसमें भी एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो चाहे तो आप पहले वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके अपना देख सकते हैं कि खुद ट्राई करके एक बार कि कितना आंसर आने वाला है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। फाइव की पावर यहाँ पर क्या है, फाइव की power two x minus one है और माइनस है यहाँ पर, फिर ये ट्वेंटी फाइव जो लिखा है इसको फाइव की पावर टू बना सकते हैं, यानी फाइव की पावर टू और फिर इसकी ब्रैकेट में भी मतलब इसकी पावर है एक्स माइनस वन, तो इस तरीके से आप कर सकते हैं एक्स माइनस वन और इज इक्वल टू ये जो पच्चीस सौ है आपका, ये किसकी पावर बन सकती है, हमें फाइव की पावर में बनाना है, तो पहले पच्चीस सौ को हम कैसे लिख सकते हैं, मतलब फिफ्टी इंटू फिफ्टी लिख सकते हैं। Okay, five by twenty five, twenty five hundred. फिर इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, फिफ्टी को ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाई टू लिख सकते हैं, इसको भी हम सेम ऐसे ही twenty five multiply by two लिख सकते हैं। अब ये ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव किसके बनते हैं, फाइव फाइव का स्क्वायर, ये टू की पावर वन मल्टीप्लाई, यहाँ फाइव का स्क्वायर मल्टीप्लाई टू की पावर वन, यानी कि फाइव फाइव का स्क्वायर यानी फाइव की पावर फोर मल्टीप्लाई टू की पावर टू, इस तरीके से हम लिख सकते हैं इन सब इनको, मतलब ये बनेगा फाइव की पावर फोर और टू की पावर टू। तो यहाँ पर लिख दीजिए फाइव की पावर फोर इंटू टू की पावर टू, ठीक है, क्योंकि फाइव की power four six six hundred twenty five हो जाता है, सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका पच्चीस सौ आ जाएगा। ओके, इतना पार्ट समझ आया? हम्म, आगे देखिए, ये हो गया आपका फाइव की power two x minus one minus, ये फिर आपका क्या हो जाएगा five two into x two x minus two is equal to five की पावर फोर मल्टीप्लाई टू की पावर टू। अब हम क्या कर सकते हैं इसमें, क्या कर सकते हैं, देखिए इसके आगे हम क्या करने वाले हैं, ये थोड़ा एक अलग लेवल का ही क्वेश्चन आपको मिलेगा करने के लिए। देखिए क्योंकि यहाँ पर ये चीज़ माइनस हो रही है और हम इसको माइनस भी नहीं कर सकते हैं, ओके, और कंपेयर भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि अभी इक्वल टू के इक्वल टू भी नहीं बना पाए हैं क्योंकि हम यहाँ माइनस ये, ये इससे माइनस हो रहा है। तो हम क्या करते हैं, ये जो माइनस वन है ना, इसको हम कैसे लेके आते हैं, यह ये एक अलग लेवल का ही क्वेश्चन है। देखिए फाइव की पावर टू एक्स, मैंने ध्यान से देखना मैं कैसे लिख रहा हूँ, अपॉन में फाइव की पावर लिख सकता हूँ, ओनली फाइव की पावर वन लिखूँ चाहे फाइव लिखूँ, बात ये, क्योंकि ये जो फाइव जब ऊपर आएगा तब ये माइनस, ये वाला माइनस वन बन जाएगा। I hope आपको ये बात समझ आ रही हो। यही वाला सेम ये कॉन्सेप्ट है, ए की पावर एम अपॉन में ए की पावर एन, बेस सब सेम होता है तो पावर माइनस, तो इसको जब ले जाऊँगा तो यहाँ माइनस वन देखेगा। फिर इसी तरीके से मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ, फाइव की पावर टू एक्स और इस वाले टू की जगह मैं फाइव की पावर टू लिख लेता हूँ, क्लियर। और ये तो एज it is ही रहेगा, फाइव की पावर फोर इंटू टू की पावर टू। अब ये दोनों मेरे चल जाएंगे एल सी एम में, कहाँ चल जाएंगे, एल सी एम। तो हम ले लेते हैं यहाँ पर एल सी एम आएगा फाइव की पावर टू पूरा। यहाँ देखिए एक, यहाँ दो है, यहाँ पर एक है, तो आपका एक फाइव रह जाएगा, एक फाइव यहाँ पर आएगा, मल्टीप्लाई फाइव की पावर टू एक्स, इस डॉट का मतलब मल्टीप्लाई माइनस ये फाइव की पावर टू, फाइव की पावर टू डिवाइड कर देगा पूरा, तो फाइव की पावर टू एक्स रह जाएगा खाली, is equal to, और ये आपका चेंज नहीं होगा, एज it is ही रहेगा, ठीक है। ये है थोड़ा क्वेश्चन सोचने लायक कि किस तरीके से किया जाए। अब इसमें और इसमें इसको कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ देखिए फाइव की पावर टू एक्स पूरा कॉमन आ गया, तो ये वाला फाइव ब्रैकेट में आ गया और माइनस ये वाला पूरा बाहर ले लिया तो वन बच गया, अपॉन में फाइव की power two is equal to five की पावर फोर मल्टीप्लाई टू की पावर टू। ये फाइव की पावर टू उधर जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो मैं इसको यहाँ कर देता हूँ, फाइव की पावर टू एक्स, ये five minus one four, four, और इस वाले को टू को इधर ले जाऊँ क्रॉस मल्टीप्लाई, तो देखो ये बेस सेम हो जाएगा, तो फाइव, फाइव की पावर फोर प्लस टू यानी फाइव की पावर सिक्स हो जाएगा, इंटू में टू की पावर टू को मैं फोर लिख देता हूँ, ठीक है। अब देखिए इक्वल टू में अब हम कर सकते हैं इस फोर को इस फोर से कैंसिल आउट कर सकते हैं और इस वाले को और इस वाले को कंपेयर कर सकते हैं, तो ये और ये चीज़ कैंसिल आउट हो जाएगी, तो बचेगा आपका two is two x is equal to six, तो so x will be three. So this is your final answer. तो ये है थोड़ा क्वेश्चन ज़बरदस्त, ओके। तो I hope अभी इतने ही क्वेश्चन आप देखिए किस तरीके से मैंने सॉल्व किए, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, या फिर आप, आपको और कोई चीज़ समझनी है तो कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं, ठीक है। बस बेसिक चीज़ आनी चाहिए, आप किसी भी सवाल को ईज़िली सॉल्व आउट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे हम thirty seven, thirty eight, thirty nine और जो भी क्वेश्चन आएगा देखते हैं। Okay, see you.